Hi guys, you are watching my channel Ahsan pets. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं AHSAN ZAFAR कराची पाकिस्तान से। finches का घोंसला कैसा होना चाहिए, finches के लिए कौन सा नेस्टिंग मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है, कौन सा अच्छा रहता है। हमारी finches जो है वो मटकी के ऊपर, ढक्कन के ऊपर जो है वो घोंसला बना रही हैं। अब हम क्या करें, finches के लिए मटकी इस्तेमाल करनी चाहिए या फिर बॉक्स या फिर टोकरी, क्या चीज़ सही रहेगी, finches किस तरह के नेस्टिंग मटेरियल में ज़्यादा बच्चे निकालती है, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। देखें, finches जब कुदरती माहौल में होती है, यानी कि जंगल वगैरह में जब ये finches ब्रीड करती हैं तो इनके पास हर तरह का नेस्टिंग मटेरियल मौजूद होता है, यानी कि जो मटेरियल इनको पसंद आता है उससे ये घोंसला बना लेती हैं। इसलिए जब हम घर में ब्रीड करवा रहे हैं तो हमें ख्याल रखना चाहिए कि ऐसा कौन सा नेस्टिंग मटेरियल दें जो कि हमारी finches को पसंद आए और इसमें ये अच्छा ब्रीड कर सकें। वैसे finches तो किसी भी किस्म के नेस्टिंग मटेरियल को फ़ौरन से एक्सेप्ट कर लेती है और बआसानी ब्रीड भी कर देती है, लेकिन फिर भी कुछ इस तरह के नेस्टिंग मटेरियल मौजूद हैं जो finches को बहुत पसंद आते हैं और उनसे घोंसला भी बहुत जल्दी बन जाता है, यानी कि कुछ ही मिनटों में। मैं आपको बताता चलूं कि अगर घोंसला सही रहेगा, गर्म रहेगा और सॉफ्ट रहेगा तो अंडों में फर्टिलिटी रेशो उतना ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, यानी कि जो आपका ब्रीडिंग रेशो है वो ज़्यादा आ सकता है। मिसाल के तौर पे अगर finches ने सात अंडे दिए हैं तो वो सातों के सातों फर्टाइल होंगे और सातों के सातों में से बच्चे निकलेंगे, अगर आपने नेस्टिंग मटेरियल सही चूज़ किया हुआ है तो। नेस्टिंग मटेरियल की बात की जाए तो मुझे सबसे आसान, सस्ता और अच्छा जो नेस्टिंग मटेरियल लगा वो थे नारियल के छिलके। यानी कि नारियल के छिलके आपने उसके रेशे तोड़ने हैं, हाथ से निकालने हैं, खींच खींच के खींच खींच के, यानी कि रेशे बाय रेशे आपने सा-, साइड पे करते जाना है और बहुत यानी कि अच्छा तैयार कर लेना है उसको, फिर आपने प्रोवाइड करना है। ऐसा नहीं है कि आप नारियल के छिलके लेकर आए और आपने डायरेक्टली वो पकड़ा दिए कि finches खुद नोच के ले जाएगी, क्योंकि वो बहुत हार्ड होता है। तो आपको क्या करना है कि नोचने हैं वो सारे के सारे बाल उसके थोड़े थोड़े करके निकालने हैं, वो निकाल के साइड पे पूरा एक जो घास का ढेर लग जाएगा उसी नारियल के छिलके का, वो आपने प्रोवाइड करना है पिंजरे के अंदर। तो ये बहुत ही सस्ता, टिकाऊ, सस्ता क्या बल्कि मुफ्त, अ, घोंसला जो है वो आपको मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप कोई अच्छा नेस्टिंग मटेरियल ख़रीदने जाएंगे तो वो बहुत एक्सपेंसिव पड़ता है। तो मेरे ख़्याल से ये जो नारियल के छिलके हैं इससे ज़्यादा अच्छा जो नेस्टिंग मटेरियल है वो कोई और हो ही नहीं सकता। और ये बात मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं ख़ुद ये इस्तेमाल करता हूँ, बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है मेरे पास। कुछ हज़रात जो है वो सूखी हुई घास भी finches को देते हैं। वो सूखी हुई घास जो है लवबर्ड में चल जाती है, फिशर में चल जाती है, जावा में भी चल जाती है, सब में चल जाती है, बट वो finches में इसलिए नहीं चलती क्योंकि वो घास जो है बहुत सख्त होती है और पॉइंटेड होती है। finches की स्किन बहुत नाजुक है, जो बच्चे निकलते हैं उनको वो चुभ सकती है। तो बाकी जो बर्ड्स हैं उनको आप घास इस्तेमाल कर सकते हैं सूखी हुई, लेकिन finches को आप घास ना इस्तेमाल करें तो ही बेहतर है। अ, मैंने तो ये भी देखा है कि कई लोगों ने घास इस्तेमाल की है finches में, उनके पास बच्चे बिल्कुल सही निकल रहे हैं। लेकिन हमेशा मैं आपको वो बात बताता हूँ जिसमें ज़्यादा फ़ायदा होता है और रिस्क सबसे कम होता है। कई लोग नेस्टिंग मटेरियल के लिए लूसन का इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन लूसन जो है लवबर्ड्स वगैरह में चल जाती है, फिशर में चल जाती है, जावा में भी चल जाती है। उसी तरह finches में ये नहीं चलती। जैसे कि मैंने आपको बताया कि खुश्क घास जो होती है, जो हम घोड़े को घास खिलाते हैं, वो भी नहीं चलती इस, इसमें finches में, और ना ही लूसन चलती है, क्योंकि ये बहुत हार्ड मटेरियल होते हैं थोड़े से अगर देखा जाए।
तो जावा और जावा और बजीज बजीज तो खैर नेस्टिंग बनाते ही नहीं है। जावा हो गई और लवबर्ड वगैरह हो गए, उनमें आप कोई भी नेस्टिंग मटेरियल डाल देंगे इतना प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन आपको finches में ख्याल रखना पड़ता है क्योंकि ये नाजुक हैं, इनको नरम नेस्टिंग चाहिए होती है, इतनी ज़्यादा हार्ड सख्त, क्योंकि आपने देखा होगा लूसन जो होती है उसकी वो थिक होती है बहुत ज़्यादा, उसकी डंडियाँ जो हैं मोटी होती हैं और वो गीली भी होती हैं। तो सुखाने के बाद भी कहीं ना कहीं उनके अंदर जो है नमी रहती है, यानी कि मुकम्मल ड्राई नहीं होती वो। जबकि नारियल के छिलके बिल्कुल ड्राई होते हैं क्योंकि उनका कलर ही ब्राउन तब होता है जब वो पक जाते हैं, बिल्कुल सूख जाते हैं। कई लोगों का ऐसा मानना है कि नारियल के छिलकों का घोंसला finches को नहीं देना चाहिए। वो ऐसा समझते हैं कि शायद नारियल के छिलके जो हैं, इन ये जो इसके रेशे जो होते हैं वो बहुत बारीक और तेज़ होते हैं, जिससे finches का पैर कट सकता है या finches को चोट लग सकती है या बच्चों के पैर उसमें फंस सकते हैं। ये एक मिथ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये बिल्कुल गलत बात है। मैं काफ़ी टाइम से ब्रीड करवाता रहा हूँ finches को, इससे पहले भी करवाई है मैंने ब्रीड, तो कभी मेरे पास ऐसा कोई मसला नहीं आया। बाय चांस बाय लक देखें, किसी का अगर पैर फंसना हो तो वो तो कहीं पर भी फंस सकता है, चाहे वो नेस्टिंग हो या पिंजरा हो या दाने पानी का प्याला हो या आपका गेट हो, पिंजरा, पिंजरे को बंद करने, खोलने बंद करने वाला, वहाँ भी पैर फंसते हुए देखे हैं मैंने। पैर फंसना एक बहुत ही एक्सीडेंटल केस होता है जो कि बहुत रेयर है, बहुत कम ही देखने में आता है और finches में तो बिल्कुल भी ना होने के बराबर है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जो है वो नारियल का छिलका बेफिक्र होकर डाल सकते हैं, इधर उधर की बातों को सुनने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब आपको लगे कि आपकी finches जो हैं वो आपस में बॉन्ड हो गया, उनका finches का बॉन्ड इस तरह से लगता है कि अगर आप finches लेकर आए हैं, एक जोड़ा अगर आप लेकर आए हैं तो मेरे ख्याल से चार से पाँच दिन में उनके जोड़े बन जाते हैं। तो जब आपको लगे कि आपके फिंच का जोड़ा बन गया है, यानी कि चार से पाँच दिन बाद आपको लगे या ना लगे, पाँच दिन पूरे होने के बाद आप उनको नेस्टिंग मटीरियल प्रोवाइड कर सकते हैं। और जब आप नेस्टिंग मटेरियल प्रोवाइड करेंगे तो इस बात का ख्याल रखिएगा कि नेस्टिंग मटेरियल आपने बिल्कुल सुबह सुबह प्रोवाइड करना है, यानी कि मॉर्निंग में डालना है, आपने इवनिंग में या दोपहर में नहीं डालना, क्योंकि finches जो है वो अपना घोंसला तकरीबन कम से कम तीन से चार घंटे लेती हैं या पाँच घंटे भी लग जाते हैं इनको बनाने में। तो पाँच घंटे अगर लग सकते हैं बनाने में finches को ज़्यादा से ज़्यादा, तो फिर आप सुबह सुबह अपना नेस्टिंग मटेरियल डालें ताकि वो बासानी अपना काम शुरू कर दें। और रात को सोने से पहले आप घोंसला एक बार देख लें कि सही से बना है या नहीं। और अगले दिन याद रखें, अगले दिन उठ के आपने देखना है घोंसला पूरा बन गया है और नेस्टिंग मटेरियल जितना आपने डाला था वो सारा ख़त्म हो गया है। देखें, जब पहले दिन पहली बार फर्स्ट टाइम जब आप नेस्टिंग मटेरियल finches को डालते हैं तो जितना भी ज़्यादा हो सके आप डाल दें, जितना ज़्यादा आप डाल सकें, यानी कि जितना आपको लगे कि डालना चाहिए, कम ना डालें, ज़्यादा से ज़्यादा ही डालें, जितना इनको ले जाना होगा ये ख़ुद ले जाएंगी। अगले दिन जब आप उठें और देखें कि इनका घोंसला बिल्कुल मुकम्मल हो चुका है और कहीं से भी कोई बारीकी बाकी नहीं रहेगी, तो फिर बचा हुआ नेस्टिंग मटेरियल आप फ़ौरन से पिंजरे में से निकाल लें और देख लें कि आपकी finches अपने घोंसले में बैठना शुरू कर दिया है। तो नेस्टिंग बनने के बाद अगले दिन आपने क्या करना है, थोड़ी सी रुई जो है वो निकाल के ट्रे पर फेंकनी है, जैसे आपने घोंसला फेंका था। रुई कैसे आपने निकालनी है, रुई को भी छीत छीत के थोड़ा सा ना निकाल निकाल के रेशे बाय रे, रेशा बाय रेशा निकाल निकाल के उसको थोड़ा सा खोल के ना आपने फेंकना है रुई को थोड़ा सा बिल्कुल, अब ये रुई का क्या करेंगी, जिस स्पॉट पे फिंच ने अंडे देने होते हैं, जिस स्पॉट को ये चुनती हैं कि इस घोंसले के अंदर इस स्पॉट पे हम अंडे देंगे, वहाँ ये क्या करती हैं, बेडिंग बना लेती हैं। बेडिंग से मुराद ये कि उस जगह को नरम करती हैं। कुदरती माहौल में तो ये बेडिंग अपने जो फ़ेदर्स निकल रहे होते हैं इनके बर्ड्स के, ये वही इस्तेमाल करके उसी नरम फ़ेदर्स से बेडिंग करती हैं या किसी और परिंदे के पर नोच के उससे बेडिंग कर लेती हैं। लेकिन अगर आप रुई प्रोवाइड करेंगे तो इनको बहुत आसानी हो जाएगी बेडिंग करने के लिए। फिर ये अपनी बेडिंग मुकम्मल कर लेंगी। बेडिंग के लिए याद रखें कि आपने बहुत मामूली सी रुई डाल दी है, यानी कि एक गोयल दारा जितना बड़ी बोतल का ढक्कन होता है उतना बस फिल हो जाए और वहाँ पे अंडे आराम से दे सकें। अगर आप बहुत ज़्यादा प्रोवाइड कर देंगे तो वो भी अच्छा नहीं रहेगा। बेडिंग मुकम्मल होने के बाद अगले दिन आप देखिएगा लाजमन अगले दिन या उससे दो दिन बाद जो है पहला अंडा finches दे देंगी। finches बहुत जल्दी अंडे देती हैं, तो एक बार जब इनका घोंसला कंप्लीट हो जाए और जब ये अंडे दे दें, उसके बाद ना तो आपने नेस्टिंग मटेरियल डालना है, ना आपने कोई ऐसी चीज़ डालनी है, क्योंकि अक्सर भाइयों के पास ये कंप्लेन, ये प्रॉब्लम आ रही है मेरे पास। वो मुझे बताते हैं कि भाई हमारी finches ने अंडे दे दिए हैं, ले कर दिए हैं और अब वो फिर से नेस्टिंग मटेरियल अंदर लेके जा रही हैं। तो भाई आपने नेस्टिंग मटेरियल दिया हुआ क्यों है? जब उसने अंडे दे दिए तो फिर आप नेस्टिंग मटेरियल क्यों दे रहे हैं? क्योंकि होता ये है कि finches अंडों पर बैठी होती है, अगर आप दोबारा नेस्टिंग मटेरियल प्रोवाइड कर दें या उसको कहीं से मिल जाए तो वो क्या करती है, दोबारा से नेस्ट उस अंडे के ऊपर नेस्ट बनाने लग जाती है। उससे आपके अंडे ख़राब हो जाते हैं, उसमें बच्चे नहीं निकलेंगे। याद रखें एक बार जब अंडे दे दिए तो आप नेस्टिंग मटेरियल निकाल लें वहाँ से। अब मिसाल के तौर पे जो कॉलोनी वाले हज़रात हैं वो बोलेंगे कि हम नेस्टिंग मटेरियल कैसे निकालें, क्योंकि हमारा कोई एक आध पेयर ऐसा होता है जिसकी ब्रीड ख़त्म हो जाती है, किसी की उस टाइम शुरू होने वाली होती है, कोई उस टाइम कर रहा होता है, कोई उस टाइम पेयर लग रहा होता है, तो हम तो नेस्टिंग मटेरियल हर वक्त रखते हैं अपनी कॉलोनी में। तो भाई ऐसे हज़रात जो हैं वो परेशान ना हो, नेस्टिंग मटेरियल आप डाल डा, डला रहने दें, ठीक है, जो जैसा कर रहा है उसको करने दें। कॉलोनी खुद ब खुद चलती है, कॉलोनी को मसला नहीं होता चलने में। आप नेस्टिंग मटेरियल प्रोवाइड कर दें, जिस पेयर ने अंडे दिए हुए हैं वो एक दो बार लेके जाएगा, उसके बाद वो नहीं बनाएगा अपना घोंसला, तो आप बेफिक्र हो जाएं। कॉलोनी वाले तो बिल्कुल सो जाया करें, कॉलोनी बनाने के बाद जो है ना उसको घोंसला प्रोवाइड कर दिया करें और नीचे भी नेस्टिंग मटेरियल फेंक दिया करें, कोई बात नहीं, किसी ने अंडे दिए हुए हैं तो उसकी मर्ज़ी है, उसको ले जाने दें, जो जैसा हो रहा है जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दें। अब आ जाते हैं कि finches को मटकी प्रोवाइड करनी चाहिए या बॉक्स प्रोवाइड करना चाहिए या फिर टोकरी। देखिए अगर आप pair by pair separately breed करवा रहे हैं, कुछ लोगों के पास महंगी finches होती हैं तो वो टोकरी में भी ब्रीड करवा सकते हैं, डब्बे में भी करवा सकते हैं, जहां उनकी finches जा रही हैं, सूटेबल महसूस कर रही हैं, कंफर्टेबल महसूस कर रही हैं, वहाँ वो बना सकती हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिन लोगों ने सिंगल रखी हुई है, मैं सिंगल की बात कर रहा हूँ, आप टोकरी प्रोवाइड सब कुछ कर सकते हैं जो आपका दिल चाहे। लेकिन ऐसे हज़रात जिन्होंने कॉलोनीज़ बनाई हुई हैं वो मटकी प्रोवाइड करें और टोकरी को बिल्कुल, टोकरी बिल्कुल प्रोवाइड ना करें, कोशिश करें टोकरी ना करें, या तो बॉक्स लगा लें या मटकी लगा लें। ये कॉलोनी वालों की बात कर रहा हूँ, कॉलोनी वाले टोकरी नहीं इस्तेमाल कर सकते। उसकी वजह यह है कि टोकरी में जो है वो छेद होते हैं और पूरी कॉलोनी जो है वो डिस्टर्ब करती है, टोकरी को हिलाती रहती है, उसमें से खींचती रहती है, जो घोंसले का मटेरियल बाहर निकल रहा होता है उनको वहाँ से पकड़ के वो दूसरे पेयर खींचना शुरू कर देते हैं। जबकि जो सेपरेट ब्रीडिंग है, pair by pair single breeding है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता, उसमें एक पेयर अकेला होता है, उसकी प्राइवेसी होती है, तो उसमें आप टोकरी भी लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। मैंने तो पानी का जो प्याला था वो लटका दिया था ऊपर, फिंच मेरे पास finches ने उसमें भी ब्रीड कर दिया और उसमें भी मेरे पास तकरीबन जो है एक पेयर ऐसा था जो नौ से ग्यारह बच्चे निकाल लेता था और पालता भी था उनको उसी पानी उसी पानी के प्याले में। अब वो हज़रात जिनके पास ये प्रॉब्लम आ रही है कि उनकी जो finches है वो मटकी के ढक्कन के ऊपर घोंसला बना रही है, तो भाई ऐसे में आप क्या करें कि finches को या तो ऐसी मटकी दे दें जिसका मुंह बड़ा हो, अगर वो मटकी में नहीं जाना पसंद कर रहे तो ऐसा बॉक्स ले आएँ जिसकी आगे जो है मुँह जो है उसका बहुत बड़ा खुला हुआ हो, या बॉक्स का जो खिड़की होती है वो खोल के रख दें उसके सामने ताकि finches जो है वो खिड़की से अंदर बाहर आ जा सके। खिड़की क्या होती है बॉक्स की, वो बॉक्स का वो डोर जो हम बाहर से खोल के चेक करते हैं जिसमें अंडे बच्चे कितने हैं या क्या है, जिसको हम चेकिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो डोर आप खोल के अंदर से लगा दें और finches उसमें लाजमन ब्रीड करेगी। याद रखें जो भी चीज़ प्रोवाइड करें सिंगल सिंगल पेयर को, अगर आप जैसे आपने सिंगल में ब्रीड ले रहे हैं तो अपने पेयर को जो भी घोंसला प्रोवाइड करें या जो भी मटकी दें या बॉक्स दें, उसको छत के साथ, पिंजरे की जो छत है यानी कि जो उसकी पिंजरे की छत है उसके साथ ऊपर ऐसे लगा दें बिल्कुल करीब के finches उसके ऊपर ना बैठ सके, क्योंकि finches जितनी ऊपर बैठती है उतनी ऊपर घोंसला बनाना पसंद करती है। तो उसकी यही वजह होती है कुछ फिंचें मटकी के ढक्कन के ऊपर बना देती हैं क्योंकि उनको ऊंची जगह पसंद आ रही होती है। तो आप अपनी मटकी को इस तरह लगाएं कि आपकी मटकी का जो ऊपरी हिस्सा है वो छत से टकरा रहा हो, बिल्कुल बैठने की जगह ही ना हो ऊपर। तो जब finches ऊपर जाएगी नहीं तो घोंसला क्यों बनाएगी। और फिर आप मटकी का मुँह थोड़ा सा बड़ा कर दें या बॉक्स ऐसा कर दें ऊपर लगा के। बॉक्स का मुंह मैंने आपको बताया कि आप बड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope कि मेरी वीडियोस आपको पसंद आती होंगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक कर दिया करें, क्योंकि आपके लाइक करने से मुझे पैसे बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। पैसे मिलते हैं व्यूज़ के, लेकिन आपके लाइक करने की वजह से मुझे पता चल जाता है कि लोग खुश हो रहे हैं या लोगों को मेरी मेहनत करना पसंद आ रहा है। मेरी एक हौसला अफजाई हो जाती है, मुझे रिस्पेक्ट महसूस होती है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा बहुत बहुत। अल्लाह हाफिज़।